हाल ही में Andaman Nicobar island के माननीय सांसद श्री कुलदीप राय शर्मा जी ने तीन अहम और बहुत ही ज़रूरी बिल संसद में इंट्रोड्यूस किया है। यह तीनों ही बिल या विधेयक Andaman Nicobar के निवासियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद और उनकी दिनचर्या को प्रभावित करने वाली है। तो आइए देखते हैं इन बिलों के अहम बिंदु क्या है। संसद में बिल पास होकर कैसे कानून बनता है और इन बिलों के कानून में परिवर्तित होने के चांसेस कितनी हैं, क्या यह बिल कानून बन पाएगा? आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल में क्लिक करके ऑल पर क्लिक करें। तो शुरू करते हैं। पहले बात करते हैं इन बिलों के पॉइंट्स के बारे में। यह तीनों ही बिल प्राइवेट मेंबर्स बिल है, यानी गैर सरकारी विधेयक, यानी ऐसे मेंबर के द्वारा किसी विधेयक को पेश करना जो सरकार में मंत्री नहीं है। जिसमें पहला बिल है the compulsory sports and physical education and infrastructure development in school of Andaman and Nicobar islands. इस बिल के द्वारा इन द्वीप समूहों के स्कूलों में स्पोर्ट्स को बढ़ावा देना है। प्राइमरी स्कूल से लेकर सीनियर सेकेंडरी स्कूल तक के बच्चों को कंपलसरी स्पोर्ट्स एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कराना और उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर मुहैया कराना है। वैसे भी इन द्वीपों के बच्चों ने नेशनल और इंटरनेशनल लेवल में स्पोर्ट्स में इन द्वीपों और देश का नाम ऊंचा किया है, चाहे वह कयाकिंग हो, चाहे साइकिलिंग या अन्य गेम्स। इस बिल के पास होने पर इन द्वीप समूहों के बच्चों में एक रिवॉल्यूशन आएगा और बच्चे कीबोर्ड के दुनिया से हटकर मैदान में अपना दमखम दिखाने का अवसर प्राप्त करेंगे। अब आते हैं दूसरे बिल की तरफ। इस बिल में grant Andaman and Nicobar Islands the status of union territory with legislature on the lines of Delhi and Puducherry, यानी आर्टिकल 239 सी के तहत इन द्वीप समूहों को विशेष दर्जा दिए जाने की मांग है। दिल्ली और पुदुचेरी के तर्ज पर इन द्वीप समूहों को भी विधानमंडल बनाने की अनुमति मिलना है, यानी इन द्वीप समूहों का भी अपना एक मुख्यमंत्री होगा, उनका अपना अधिकार होगा, अलग-अलग क्षेत्रों से एमएलए चुनकर आएंगे, अलग-अलग विभाग के मंत्री होंगे जो इन द्वीप समूहों की तरक्की में अपना योगदान करेंगे। अब जानते हैं तीसरे और सबसे महत्वपूर्ण बिल के बारे में, जो इन द्वीप समूहों के निवासियों के लिए सबसे ज़्यादा फायदेमंद है। आज इन द्वीपों के बच्चे पढ़ लिख कर इन द्वीपों से बाहर नौकरी करने को मजबूर है। अच्छी योग्यता होने के बावजूद मजबूरी में वह प्राइवेट कंपनीज में नौकरी कर रहे हैं। इन द्वीपों में सरकारी नौकरी होने के बावजूद उन्हें नौकरी नहीं मिल पाती। यह बिल है the reservation of post in government establishment of Andaman and Nicobar island. इस बिल में इन द्वीप समूहों में जो भी गवर्नमेंट वैकेंसीज निकलेगी वह 100 परसेंट इन द्वीपों के निवासियों के लिए आरक्षित होगा, जो कम से कम 10 सालों से इन द्वीपों में रह रहे हैं। यानी कम से कम 10 साल इन द्वीपों में रहने वालों को ही इसका फ़ायदा मिलेगा। यानी यहाँ के लोकल कैंडिडेट्स यहाँ के सरकारी नौकरी के भागीदार होंगे, जिससे यहाँ के विकास में भी ज़्यादा सहयोग मिलेगा, क्योंकि इन द्वीपों के विकास की फिक्र जितना यहाँ के मूल निवासियों को होगी उतना बाहर से आने वाले नहीं कर सकते। यह बिल अगर कानून बन जाता है तो यहाँ के निवासियों की सालों पुरानी मांग पूरी हो जाएगी। अब जानते हैं संसद में विधेयक यानी बिल कानून कैसे बनता है और इन तीन बिलों के कानून बनने के कितने चांसेस है। विधेयक का मतलब समझने से पहले संसद का अर्थ समझना जरूरी है। संसद भारत का सर्वोच्च विधायी निकाय यानी लेजिस्लेटिव बॉडी है, यानी कानून बनाने की व्यवस्था। संसद में ही देश के संविधान में नए कानूनों का निर्माण करने के लिए या किसी पुराने कानूनों में संशोधन यानी फेरबदल करने के लिए संसद में सांसदों द्वारा पेश किया गया प्रस्ताव को विधेयक कहलाता है। ऐसे सांसद जो केंद्रीय मंत्रिमंडल में मंत्री होते हैं, उनके द्वारा पेश किए गए विधेयक को सरकारी विधेयक कहते हैं। और जब संसद में किसी गैर सरकारी सदस्य द्वारा विधेयक पेश किया जाता है तो इसे गैर सरकारी विधेयक या प्राइवेट मेंबर बिल कहते हैं। जैसे हमारे माननीय सांसद श्री कुलदीप राय शर्मा ने तीन प्राइवेट मेंबर्स बिल इंट्रोड्यूस किया है। जब विधेयक संसद में पेश किया जाता है तो सबसे पहले इसे राजपत्र में प्रकाशित किया जाता है, फिर इस विधेयक को स्थायी समिति के पास भेज दिया जाता है। स्थायी समिति इस विधेयक पर विचार करने के बाद अपनी सिफारिशों के साथ उसे सदन को सौंपती है। अब सदन में चर्चा होती है और उस पर फिर विचार किया जाता है। फिर अगर संसद में उस विधेयक को बहुमत मिलता है तो उसे पास कर दिया जाता है और दूसरे सदन में पारित होने के लिए भेज दिया जाता है। यदि कोई विधेयक लोकसभा में पास हुआ है तो उसे फिर राज्यसभा में बहुमत के लिए भेजा जाता है और अगर इसी तरह यदि विधेयक राज्यसभा में पास हुआ है तो उसे लोकसभा में भेजा जाता है। जब विधेयक संसद के दोनों सदनों से बहुमत प्राप्त करके पास हो जाती है तो उसे राष्ट्रपति के पास मंजूरी के लिए भेज दिया जाता है। राष्ट्रपति के सिग्नेचर के साथ ही विधेयक कानून बन जाता है। अब इसे बिल नहीं बल्कि act कहा जाता है। अब देखते हैं कि Andaman Nicobar island के लिए जो तीन बिल हमारे सांसद द्वारा पेश किया गया है उनके कानून बनने के कितने चांसेस है। इतिहास अगर देखें तो इसके पास होने के चांसेस बहुत ही कम नज़र आते हैं। भारतीय संसद के इतिहास में पिछले 50 सालों से कोई भी प्राइवेट मेंबर बिल्स कानून नहीं बन सका। आखिरी बार 9 अगस्त 1970 को एक गैर सरकारी विधेयक दोनों सदनों में पास हुआ था। सोलहवीं लोकसभा में यानी 2014 से 2019 के बीच सबसे ज़्यादा प्राइवेट मेंबर बिल रिकॉर्ड 999 बिल यानी नौ सौ निन्यानवे बिल पेश किया गया, जिसमें से 10 से भी कम बिल चर्चा में आ पाई। सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि जब कोई ऑपोजिशन पार्टी के सांसद कोई बिल पेश करता है तो सरकार को अपने कार्य प्रणाली में कमी नज़र आती है। संसद में बहुमत तो सरकार की ही होती है और कोई ऑपोजिशन पार्टी द्वारा पेश किया गया बिल को सरकार पास कराना अपनी कमजोरी को उजागर करना समझती है। लेकिन बीजेपी को यह अच्छी तरह पता होगा कि यह बिल इन द्वीप समूहों के निवासियों की बहुत पुरानी मांग है और इस बिल को पास करने में रुकावट बनना यहाँ के निवासियों के साथ धोखा करना होगा, अपनी वोट प्रतिशत में कमी करना होगा। इसलिए पूरी उम्मीद है कि बीजेपी और कांग्रेस मिलकर इस बिल को बहुमत से पास करेंगे और कानून का दर्जा देंगे। फिलहाल इतना ही। जय हिंद।